Hello everyone, I hope you all are doing great. मैं हूं Aditi और स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। गाइज, इस वीडियो में हम जिन दो advanced english structures के बारे में बात करेंगे, उनकी मदद से हम कुछ ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस english में बोलना सीख जाएंगे, जैसे कि भगवान जाने वो क्या कर रहा है, भगवान जाने वो कहाँ है, वो हमारी आपस की बात सुन लेता है, मैंने तुम्हारी आपस की बात सुन ली। तो चलिए शुरू करते हैं आज के पहले वाले structure से, जिसके रूल के अकॉर्डिंग सबसे पहले आता है गॉड नोज, जिसका मतलब है भगवान जाने या फिर भगवान जानता है। इसके बाद डब्ल्यू एच फैमिली का वर्ड आता है सेंटेंस के अकॉर्डिंग, जैसे कि what, where, when, how, who. इसके बाद सब्जेक्ट आता है। सब्जेक्ट के बाद सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब आती है। इसके बाद मेन वर्ब आती है, जो कि टेंस के अकॉर्डिंग किसी भी फॉर्म में हो सकती है। और लास्ट में अदर वर्ड्स आते हैं, बाय चांस सेंटेंस में कुछ बच जाते हैं तो। लिखते वक्त इस बात का ध्यान रखते हैं कि गॉड नोज को लिखने के बाद सबसे पहले कॉमा आता है और उसके बाद आता है हमारा रिमेनिंग सेंटेंस। चलिए कुछ एग्जाम्पल्स देखिए जिससे आपको इसका मीनिंग बेटर तरीके से क्लियर हो जाए। भगवान जाने वो क्या कर रहा है। God knows what he is doing. God knows what he is doing. देखिए यहाँ पर सेंटेंस की स्टार्टिंग हुई है गॉड नोज से। इसके बाद डब्ल्यू एच फैमिली का वर्ड आया है सेंटेंस के अकॉर्डिंग, जो कि यहाँ पर है व्हाट, जिसका मतलब है क्या से, क्योंकि सेंटेंस में हमने बोला है वो क्या कर रहा है। इसके बाद सब्जेक्ट आया है ही। इसके बाद हेल्पिंग वर्ब आई है इज, क्योंकि प्रेजेंट टेंस का सेंटेंस है और सब्जेक्ट ही सिंगुलर है। इसके बाद मेन वर्ब आ गई है डूइंग, क्योंकि ये सेंटेंस प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का है और हमारा सेंटेंस हो गया है कंप्लीट। नेक्स्ट एग्जाम्पल है भगवान जाने वो कहाँ है। God knows where she is. God knows where she is. भगवान जाने वे कहाँ रहते हैं। God knows where they live. God knows where they live. भगवान जाने हम ये कैसे करेंगे। God knows how we will do it. God knows how we will do it. भगवान जाने वो क्या बोला। God knows what he said. God knows what he said. So guys, ये था आज का पहले वाला structure, जो कि I hope कि आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो चलिए अब देखिए आज का सेकंड वाला structure, जो कि है आपस की बात सुन लेने का। इसको english में बोलने के लिए ओवर हियर का यूज किया जाता है। ओवर हियर का मतलब होता है to hear without the speaker's knowledge. जो बात कर रहा होता है उसकी नॉलेज के बिना उसकी बात को सुन लेना। रूल देखिए इसका, जिसके अकॉर्डिंग सबसे पहले सब्जेक्ट आता है।
सब्जेक्ट के बाद सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब आती है, इसके बाद ओवर here आता है, इसके बाद ऑब्जेक्ट नाउन या फिर ऑब्जेक्ट प्रोनाउन, इन दोनों में से कोई एक आता है। अगर किसी का नाम ले रहे होते हैं तो नाउन आता है और अगर नाम नहीं ले रहे होते हैं तो प्रोनाउन आता है। जैसे कि me, you, him, her, us, them. और इस ऑब्जेक्ट में उसको मेंशन किया जाता है जिसकी आपस की बात सुन लेने के बारे में सेंटेंस में बात हो रही होती है। और लास्ट में अदर वर्ड्स आते हैं, सेंटेंस में कुछ बच जाते हैं तो। यहाँ पर ये ओवर here main verb की तरह यूज होता है जो कि सेंटेंस टू सेंटेंस बदल सकता है, जैसे कि ओवर हियर्स, ओवरहर्ड, ओवर हियरिंग। चलिए कुछ एग्जाम्पल्स देखिए जिससे आपको इसका मतलब अच्छे से क्लियर हो जाए। यहाँ हमारी आपस की बात कोई भी सुन सकता है। Anyone can overhear us here. Anyone can overhear us here. यहाँ पर देखिए एनीवन सब्जेक्ट है, इसके बाद कैन हेल्पिंग वर्ब का यूज हुआ है क्योंकि सेंटेंस की एंडिंग हुई है सकता है से। इसके बाद ओवर here आया है, इसके बाद ऑब्जेक्ट आया है सेंटेंस का जो कि यहाँ पर है अस, ये एक प्रोनाउन है और लास्ट में आ गया है हेयर और सेंटेंस हो गया है कंप्लीट। नेक्स्ट एग्जाम्पल है, वो हमारी आपस की बात सुन लेता है। He overhears us. He overhears us. मैंने तुम्हारी आपस की बात सुन ली। I overheard you. I overheard you. वो उनकी आपस की बात सुन रही थी। She was overhearing them. She was overhearing them. तुम क्यों दूसरों की आपस की बात सुनते हो? Why do you overhear others? Why do you overhear others? So guys, ये थे आज के दो बहुत ही यूजफुल advanced english structures जो कि आई होप कि आपको बहुत अच्छे लगे होंगे और अच्छे से क्लियर भी हो गए होंगे। तो ये रहा आपका होमवर्क आपकी स्क्रीन पर। इन दो सेंटेंसेस को ट्रांसलेट कीजिए और कमेंट करके मुझे अपने आंसर्स ज़रूर दीजिएगा। वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। चलिए अब हम मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।